नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राम वर्मा और स्वागत है आपका CG education news YouTube channel पर। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबाना ना भूलिए, क्योंकि यहां पर आपको छत्तीसगढ़ में शिक्षा से जुड़ी हुई कॉलेज यूनिवर्सिटी की जानकारी रेगुलर मिलती रहेगी। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर पहली खबर भिलाई नगर से आई है। तो CTET परीक्षा के पहले अभ्यर्थी अब मॉक टेस्ट दे सकेंगे। वही मॉक टेस्ट के जरिए वे ऑनलाइन होने वाली परीक्षा की तैयारी कर सकेंगे। बोर्ड ने मॉक टेस्ट के लिए लिंक भी जारी कर दिया है। दरअसल इस बार सितंबर में सी CTET की परीक्षा आयोजित की जा रही है। पहली बार यहाँ परीक्षा कंप्यूटर आधारित मोड पर ली जाएगी। ऐसे में अभ्यर्थियों को परीक्षा के पैटर्न से परिचित कराने लिंक एक्टिव किया गया है। बोर्ड द्वारा इसके लिए प्रदेश के दुर्ग, राज रायपुर, राजनांदगांव सहित 11 जिलों में अभ्यास केंद्र भी खोले गए हैं, जहां अभ्यर्थी एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों के लिए अभ्यर्थियों को कंप्यूटर आधारित परीक्षा देने का अभ्यास नहीं होता, जिसकी वजह से उन्हें ऑनलाइन परीक्षा के दौरान अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। इसे ध्यान रखते हुए सीबीएसई ने अभ्यास केंद्र बनाया है, जहां अभ्यर्थी निःशुल्क अभ्यास कर सकते हैं। गौरतलब है कि CTET दिसंबर परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन 20 सितंबर से शुरू हो गई है, जबकि आवेदन की अंतिम तिथि 19 अक्टूबर है। उम्मीदवार आवेदन शुल्क 20 अक्टूबर तक जमा कर सकते हैं। एक पेपर के लिए आवेदन करने वाले सामान्य ओबीसी उम्मीदवार को एक हज़ार रुपये और दोनों पेपर के लिए बारह सौ रुपये आवेदन शुल्क जमा करना होगा। S C S T P W D उम्मीदवारों के लिए एक पेपर के लिए आवेदन शुल्क पाँच सौ रुपये और दोनों पेपर के लिए छः सौ रुपये रखा गया है। राजनांदगांव से खबर है तो महाविद्यालय में अब काउंसलिंग के माध्यम से दाखिला देने का कार्य शुरू कर दिया है। आज शासकीय दिग्विजय महाविद्यालय में काउंसलिंग के माध्यम से बीए, बीकॉम, बीएससी के शेष बची सीटों पर विद्यार्थियों को दाखिला दिया गया। इस दौरान विद्यार्थियों की काफ़ी उपस्थिति देखने को मिली। कट ऑफ सत्तासी प्रतिशत से ऊपर होने से अधिकांश विद्यार्थियों को काउंसलिंग के बाद भी दाखिला नहीं मिल पाया है। डोंगरगांव से खबर है तो नगर के शासकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय में वर्षों की मांग के बाद प्रशासन ने महाविद्यालय में सत्र 2021-22 के लिए स्नातकोत्तर भौतिकी, रसायन, डीसीए व पीजीडीसीए की अनुमति तो दे दी गई है, परंतु अनुमति मिलने के बाद विश्वविद्यालय व प्रशासन, महाविद्यालय प्रशासन के डुलमुल रवैये के कारण प्रवेश हेतु आवेदन फॉर्म के लिए पोर्टल चालू करने में विलंब हो रहा है। जब अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने इस संबंध में महाविद्यालय प्रशासन व विश्वविद्यालय को अवगत कराया, तब जाकर विश्वविद्यालय ने नए संकाय में प्रवेश प्रक्रिया प्रारंभ किया, परंतु विश्वविद्यालय के ऑनलाइन पोर्टल में आवेदन फॉर्म चालू करने के तीन दिन बाद ही विश्वविद्यालय ने इसका पोर्टल बिना किसी सूचना के बंद कर दिया, जबकि नियम अनुसार आवेदन के लिए सात दिनों का समय दिया जाता है, परंतु बिना किसी सूचना के प्रवेश पोर्टल बंद होने से अनेक छात्र परेशानी में आ गए हैं। इस विषय में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद इकाई ने डोंगरगांव के टीम ने प्रभारी प्राचार्य महोदय कुल सचिव के नाम पुनः पोर्टल खोलने की मांग को लेकर ज्ञापन सौंपा है। खरौद से खबर है तो अधिकांश महाविद्यालय में प्राध्यापकों की कमी है। कोरोना काल के बाद ऑफलाइन क्लास तो लग रहे हैं, लेकिन पढ़ाने वाले भी नहीं हो तो छात्र कैसे पढ़ेंगे। उधर शासन से आदेश प्राप्त नहीं होने के कारण प्राचार्य अतिथि प्राध्यापकों की नियुक्ति नहीं हो पा रही है। पहले गेस्ट फैकल्टी से यह कमी किसी तरह पूरी हो जाती थी। शासकीय लक्ष्मणेश्वर महाविद्यालय के विज्ञान एवं वाणिज्य संकाय के छात्रों ने बताया कि उन्हें महाविद्यालय में प्रवेश लिए लगभग एक महीना हो गया है, लेकिन विज्ञान एवं वाणिज्य संकाय में एक भी प्राध्यापक नहीं होने के कारण अभी तक उनकी पढ़ाई शुरू नहीं हो पाई है। रामानुजगंज से खबर है तो शासकीय लरंग साय महाविद्यालय में यूजी की कक्षाएँ प्रारंभ करने की मांग करते हुए एनएसयूआई कार्यकर्ताओं ने उच्च शिक्षा मंत्री के नाम विधायक बृहस्पति सिंह को ज्ञापन सौंपा है। एनएसयूआई अध्यक्ष अभिषेक सिंह के नेतृत्व में सौंपे गए ज्ञापन में कहा गया है कि शासकीय लरंग साय महाविद्यालय में रामानुजगंज में रामचंद्रपुर विकासखंड से विद्यार्थी पढ़ने आते हैं। ऐसे में महाविद्यालय में यूजी की कक्षाएँ अब तक प्रारंभ नहीं हो सकी है, जिससे उन्हें काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय का दीक्षांत समारोह इस साल आयोजित किया जा सकता है। कोरोना को लेकर स्थिति सामान्य होने पर कॉलेज और विश्वविद्यालय में ऑफलाइन पढ़ाई शुरू हो गई है। इस वजह से रविशंकर विश्वविद्यालय में दीक्षांत की उम्मीद जागी है। वहीं दूसरी ओर इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में इस साल भी दीक्षांत समारोह का आयोजन मुश्किल है। बिलासपुर से खबर है तो सेंट्रल यूनिवर्सिटी में प्रवेश के लिए प्रवेश परीक्षा के लिए आवेदन प्रक्रिया चल रही है। गुरुवार को अंतिम तारीख थी। रात 10 बजे तक 15,600 छात्रों ने आवेदन किया था। हालाँकि रात 12 बजे तक का समय था, जबकि दो दिन में सीयू में आवेदन करने वाली साइट में समस्या हो रही है। छात्र आवेदन नहीं कर पा रहे हैं। अब ऐसे में ब्रदरहुड पैनल ने आवेदन की तारीख बढ़ाने की मांग की है। वहीं यूनिवर्सिटी ने प्रवेश परीक्षा को लेकर गाइडलाइन जारी की है। इसमें छात्र अपने डेस्कटॉप, लैपटॉप, मोबाइल से प्रवेश परीक्षा दे सकते हैं। प्रवेश परीक्षा के लिए कोई भी सेंटर नहीं बनाया गया। छात्र को जहां से सुविधा हो वहां से ऑनलाइन परीक्षा दे सकते हैं, लेकिन छात्र जहां भी परीक्षा देंगे वहां पर्याप्त लाइट की व्यवस्था होनी चाहिए। इसके अलावा जिस कमरे में छात्र परीक्षा देंगे वहां किसी का आना जाना नहीं रहना चाहिए। छात्रों को यूनिवर्सिटी ऑनलाइन माध्यम से यूजर आईडी व पासवर्ड देगी। इसी आईडी व पासवर्ड से छात्रों को प्रवेश परीक्षा में प्रवेश पत्र और प्रश्न पत्र डाउनलोड करना होगा। परीक्षा में बैठने से पहले छात्रों को कम से कम एक मॉक टेस्ट देना होगा। 30 सितंबर और 1 अक्टूबर को प्रवेश परीक्षा होगी। यूनिवर्सिटी 6 अक्टूबर को रिजल्ट जारी करेगी। इसके बाद 11 अक्टूबर से काउंसलिंग शुरू होगी, जबकि यूजीसी ने 1 अक्टूबर से कक्षाएं शुरू करने का आदेश दिया था। CU BSc honours, MSc anthropology, botany, zoology, biotechnology, physics, electronic, computer science, mathematics, forensic science, Chemistry, B pharm, diploma in pharmacy, BSc forestry, BSc honours, rural tech, BA LLB, BCom LLB, MCA, MCom honours, MA अंग्रेजी की परीक्षा अंग्रेजी माध्यम में होगी, वहीं एमए हिंदी की परीक्षा हिंदी में होगी। MSW, B Lib, M Lib, information science, MA राजनीति शास्त्र, इतिहास, अर्थशास्त्र, पत्रकारिता, बीएड, एमएड, बीए ऑनर्स, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र, इतिहास, अंग्रेजी, एंथ्रोपोलॉजी की परीक्षा हिंदी व अंग्रेजी माध्यम से होगी। कांकेर के लखनपुरी से खबर है तो ग्राम जेपरा में कॉलेज बनाने की मांग को लेकर ग्रामीणों ने कलेक्टर से मुलाकात की। सालों से ग्राम जेपरा में कॉलेज बनाने की मांग चल रही है, लेकिन अभी तक पूरी नहीं हो पाई है। पंचायत प्रतिनिधियों के साथ ग्रामीण जिला मुख्यालय में पहुंचे और कलेक्टर को ज्ञापन सौंपते हुए कहा कि जेपरा में कॉलेज नहीं खुला तो वे आंदोलन करेंगे। ग्रामीणों के अनुसार जेपरा में कॉलेज खुलने से 35 गांव के लोगों को इसका फायदा मिलेगा। दुर्ग से खबर है तो समानता के अधिकार को केंद्र में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने NDA में प्रवेश परीक्षा में लड़कियों के लिए मार्ग प्रशस्त कर दिया। इस खबर के प्रसारण के साथ ही जिला प्रशासन ने जिले की लड़कियों को नेशनल डिफेंस एकेडमी में शामिल करने की तैयारी शुरू कर दी है। निःशुल्क कोचिंग देने चयन 11 लड़कियों का चयन किया गया है। कोचिंग सेक्टर 6 स्कूल में संचालित की जाएगी। केंद्र सरकार लड़कियों को भी NDA के जरिए सेना में मौका देने का निर्णय लिया है। केंद्र ने कोर्ट को आश्वस्त किया है कि यूपीएससी मई 2022 में लड़कियों से भी NDA प्रवेश परीक्षा के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित करते हुए अधिसूचना जारी करेंगे। इसी परीक्षा में वे 31 छात्राएं भी शामिल होगी। तो हर दिन दो घंटे की कोचिंग दी जाएगी। जगदलपुर से खबर है तो स्थितियां समान होने के बाद भी अब स्कूल में ऑफलाइन एग्जाम की प्रक्रिया शुरू हो गई है। सीबीएसई पाठ्यक्रम के तहत संचालित निजी स्कूलों में इन दिनों टर्म एग्जाम का आयोजन किया जा रहा है। दसवीं कक्षा के लिए ली जा रही परीक्षा में पूरे प्रश्न ऑब्जेक्टिव टाइप दिए जा रहे हैं, अतः एक प्रश्न के चार विकल्प में से सही विकल्प पर टिक करना है। परीक्षा का समय दो घंटे रखा गया है। मिली जानकारी के अनुसार central board of secondary education अर्थात सीबीएसई द्वारा वर्ष दसवीं एवं बारहवीं की अर्धवार्षिक परीक्षा का आयोजन किए जाने का निर्णय लिया गया है। संभवतः यह परीक्षा अक्टूबर या नवंबर माह के आसपास आयोजित होगी। तो ये था दोस्तों छत्तीसगढ़ के शिक्षा से जुड़ी हुई तमाम खबरें। ये खबरें आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।